तो हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप गूगल पेरेंट कंट्रोल एप्लीकेशन को डिलीट कैसे कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों हम इस वीडियो के अंदर दोनों मोबाइल फ़ोन के अंदर इस चीज़ को डिलीट करने वाले हैं, क्योंकि एक तो आपके बच्चे का मोबाइल फ़ोन हो गया और एक जो है आपका मोबाइल फ़ोन हो गया, ठीक है। तो आपको पूरी तरह दोनों मोबाइल फ़ोन पे किस तरह से डिलीट करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे यहाँ पर आप अनइंस्टॉल करने की कोशिश करते हो तो आपके पास लिखा हुआ आ जाता है blocked by your IT admin, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ हो गई, और दूसरा अगर हम यहाँ से भी इस चीज़ को डिलीट करना चाहें, देखिए यहाँ पर मैं आपको डिलीट करके दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर भी जो है अभी डिलीट नहीं होगा, तो ठीक है, failed to delete parent control कुछ ऐसा लिखा हुआ आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपने वीडियो को कंप्लीट एंड तक देख लीजिए, आपका ये मैं पूरा परमानेंट प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जो है अपने माता पिता का फ़ोन चाहिए होगा एक मिनट के लिए, ठीक है। इफ़ ही के जरिए आप यहाँ पर इफ़ को डिलीट करोगे, फिर बाद में इफ़ एप्लीकेशन को किस तरह से डिलीट करोगे वो भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको चले जाना है यहाँ पर जो है फैमिली लिंक एप्लीकेशन के अंदर, एंड यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले ये जो कंट्रोल है यहाँ पर आना है, एंड सबसे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको अकाउंट सेटिंग के अंदर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको जो दूसरा ऑप्शन है अकाउंट सुपरविजन, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा आई अंडरस्टैंड का, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टॉप सुपरवाइजिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों जो है स्टॉप हो जाएगा। अभी ये तो स्टॉप हो गया, ठीक है, लेकिन अभी भी ये जो एप्लीकेशन है ये हम डिलीट नहीं कर पाएंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जैसे ही आप जाओगे ना अनइंस्टॉल करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पर फिर से वही एरर आएगा, ब्लॉक्ड बाय एडमिन जो भी है। तो इफ़ को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, इफ़ के लिए आपको चले जाना है। यहाँ पर मैं प्ले स्टोर के अंदर जाता हूँ। जाने के बाद दोस्तों आपको जो आइकन मिलता है ऊपर वाला, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो दोस्तों तो आपके पास ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपको यहाँ पर सेटिंग के अंदर चले जाना है। सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर दोस्तों जो है फैमिली का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैनेज फैमिली मेम्बर्स यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए एक तो आपका ऊपर जो ऑप्शन जो डिवाइस है वो आपका है, मतलब फैमिली मैनेजर, और नीचे जो है आपके बच्चे का डिवाइस है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर रिमूव मेंबर पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से हम रिमूव पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जो ईमेल का वो पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। तो जल्दी जल्दी फिर यहाँ पर मैं पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने पासवर्ड एंटर कर दिया है, देन कंफर्म पर क्लिक करूँगा।
एंड कन्फर्म पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा रिमूव हो जाएगा। अभी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ ये डिलीट होता है या नहीं होता, मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर आप अनइंस्टॉल पर कोशिश करोगे क्लिक करने की, ओके करोगे तो ये परमानेंट जो है डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप दोस्तों दोनों मोबाइल फ़ोन के अंदर इस चीज़ को रिमूव कर सकते हो। यहाँ पर भी ये जो है ईजीली अनइंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर क्लिक करके आप इसको भी अनइंस्टॉल कर पाओगे, ठीक है। तो ये तो आपको मेथड पता ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।